आज बनाएंगे karare kurkure momos. पहले इसकी आवाज़ सुनिएगा, है ना, एकदम से करारे kurkure momos. और इन momos को बनाएंगे सिर्फ हम पाँच मिनट में। अगर पाँच मिनट से ज़्यादा का समय लगा तो भैया पैसे वापस। आप पैसे कैसे वापस देंगे ये सोच रहे हैं, खैर वापस नहीं करने पड़ेंगे, मुझे पूरी तरीके से पता है, क्योंकि पाँच मिनट से ज़्यादा का समय तो वैसे भी नहीं लगेगा और मैंने बहुत बार ट्राई किया है, कभी भी इससे ज़्यादा समय लगा भी नहीं। चलिए फिलहाल पाँच मिनट बनने वाले इन karare kurkure momos को बना लेते हैं। तो इसके लिए कुछ नहीं, सबसे पहले मार्केट गए थे और वहाँ से लाए थे रेडीमेड momos. तो इसमें दो चटनियाँ निकली थी, एक मेयोनीज और दूसरी मिर्ची वाली यानी कि स्पाइसी चटनी। तो इन दोनों चटनियों को रख देंगे एक साइड और इन momos को निकाल लेंगे प्लेट में। ये मैं पनीर वाले momos लाया था, आप चाहें तो जो मार्केट में सादा वाले वेज momos होते हैं उससे भी आप इन्हें बना सकते हैं, तो आपकी अपनी मर्जी है। अब इन momos को रख देंगे एक साइड और लेंगे एक हम कटोरा। वैसे इसे आप कटोरा भी कह सकते हैं और मेरा ये हेलमेट भी है, यानी कि इसे आप सर पर भी पहन सकते हैं। जब बीबी बेलन मारे तो सर पर पहन लो। वैसे ये मेरी मम्मी के ज़माने का है तो शायद पापा ने इसीलिए ख़रीदा होगा, मुझे लग रहा है, क्योंकि कभी-कभी मेरे भी काम आ जाता है। खैर अब इसमें डाल देंगे हम मैदा लगभग डेढ़ चम्मच जितनी, और उसी क्वांटिटी में डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो दोनों की क्वांटिटी आप बराबर रखिएगा, लेकिन छः ही momos हैं तो डेढ़ डेढ़ चम्मच भी बहुत है, आप इससे भी कम क्वान्टिटी में इस मटेरियल को बना सकते हैं। खैर अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, तो नमक आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम momos वाली चटनी। तो यहाँ पर सिर्फ हम स्पाइसी चटनी डालेंगे, यानी कि जो चटपटी वाली चटनी है वो डालेंगे। यहाँ पर हमें मेयोनीज का यूज नहीं करना है, यही चटनी काफ़ी स्पाइसी बना देगी momos को, तो अपने हिसाब से आप रखिएगा। थोड़ी सी क्वांटिटी बढ़ाकर रखेंगे तो momos बहुत ज़्यादा स्पाइसी बनेंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगेंगे, तो अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। अब इन सभी को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और डाल देंगे अब इसमें हम पानी और इसका एक सेमी थिक घोल तैयार करेंगे। तो जब हम मिलाएंगे तब दिखाएंगे कि इसका घोल हमें कैसा रखना था। बहरहाल इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। लीजिए भाई बैटर बन गया है। तो बस इस तरीके का हमें रखना है घोल, मतलब ना तो ये ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। अब घोल बन चुका है तो इसको रख देंगे एक साइड और लेंगे हम यहाँ पर कॉर्नफ्लेक्स, और ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे, सिर्फ दस रुपये का पैकेट है। अब इस कॉर्नफ्लेक्स को अच्छी तरीके से हाथों से मसल देंगे, मतलब इसको चूर चूर कर देंगे। तो बस मैं तो इसी पैकेट में कर ले रहा हूँ क्योंकि इसमें आसानी से चूर चूर हो जाएगा और इधर उधर बिखरते भी नहीं है। बहरहाल मैं पहले हाथों से कर रहा था तो उतनी अच्छी तरीके से चूर चूर नहीं हुआ, दोबारा मैंने सोचा इसी पैकेट में कर लें, बहुत अच्छी तरीके से चूर चूर हो गया। बस थोड़ा सा इसे हम फाड़ लेंगे, इससे क्या है इसके अंदर की जो हवा है वो निकल जाएगी और चूर चूर होने में बहुत आसानी रहेगी। अब ये अच्छी तरीके से क्रश हो चुका है तो इसे खोलकर बस इसी प्लेट में निकाल लेंगे। देखिएगा कितनी अच्छी तरीके से चूर चूर हो चुका है। अब इसको रख देंगे एक साइड और जो मैंने घोल बनाया था उसमें डाल देंगे momos और इसको हाथों से अच्छी तरीके से लपेट लेंगे। तो यहाँ पर हाथ तो आपके गंदे होंगे ही, चम्मच चम्मच से नहीं लपेटना है, नहीं तो ये जल्दी से फट जाएंगे, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। सिर्फ हाथों से अच्छी तरीके से इसे घोल में मिला लें। momos को अच्छी तरीके से लपेट लिया है तो अब इसको सीधा डाल देंगे क्रश किए हुए कॉर्नफ्लेक्स में और बस अच्छी तरीके से उछालते हुए इसके ऊपर कॉर्नफ्लेक्स लगा लेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें कॉर्नफ्लेक्स लगाना है, आप हाथों से मत लगाइएगा। इससे क्या होता है कि जो कॉर्नफ्लेक्स है वो थोड़ी देर में गीला हो जाता है और फिर लगाने में थोड़ी सी दिक्कत भी होती है। फिर भी अगर आपको लग रहा है कहीं रह गया है तो कॉर्नफ्लेक्स उठाइएगा और उसी खाली जगह पर डाल दीजिएगा। इससे क्या है जो कॉर्नफ्लेक्स है बस वहाँ पर चिपक जाएगा। जितना आप ज़्यादा हाथ लगाएंगे उतनी ही जल्दी ये छूटने भी लगेगा क्योंकि कॉर्नफ्लेक्स हो जाएगा गीला। बस एक बार कॉर्नफ्लेक्स अच्छी तरीके से चिपक जाए तो इसको दूसरी प्लेट में निकाल लेना है। इस तरीके से बहुत ही हल्के हाथों से निकालें, नहीं तो जो कॉर्नफ्लेक्स है वो छूट भी सकता है। अब हमने सारे के सारे momos निकाल लिए हैं तो बस अब इन्हें हमें सेंक लेना है। तो चलते हैं सीधा गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने तेल को मीडियम टू लो फ्लेम पर गर्म होने के लिए छोड़ दिया था। अब इसमें एक एक करके momos डाल देंगे। एक एक करके डालिएगा, इससे क्या है जो momos हैं वो आपस में चिपकेंगे नहीं। आप इसमें चाहें तो दो चार momos और भी डाल सकते हैं। तो जैसे भी आपको momos की क्वान्टिटी बढ़ानी हो या घटानी हो, उसी हिसाब से आप मटेरियल तैयार करें। वैसे भी जो इसमें घोल मैंने यूज़ किया है उसमें कम से कम आप 10 momos आसानी से बना सकते हैं और कॉर्नफ्लेक्स भी लगभग 8 से 10 momos पर आसानी से चिपक जाएगा। तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, इतने मटेरियल में 10 momos आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं। अब momos हमारे सिक रहे हैं अच्छी तरीके से, तो इन्हें उलट पुलट कर लेते हैं। बस थोड़ा आराम से करिएगा, वैसे भी एक बार चिपक गया और सिक गया फिर उसके बाद इतनी जल्दी ये छूटते नहीं हैं। बाय the way हमारे अभी momos सिक चुके हैं तो इन्हें निकाल लेते हैं। देखिएगा कितने करारे कुरकुरे लग रहे हैं भाई, देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा आपके भी और जिनको आप सर्व करेंगे उनके भी। और दूसरी बात, जो momos हमारे ठंडे हो जाते हैं लाते लाते, वो भी एकदम से करारे कुरकुरे गर्मा गर्म निकलेंगे। भैया मज़ा आ जाएगा, एक बार आप घर पे जरूर ट्राई करना। तो कब बना रहे हैं इस तरीके के karare kurkure momos, जब भी बनाएं तो भैया अपना हमें फीडबैक भी दें। वैसे भी इसमें एक्स्ट्रा मैंने कुछ खर्चा किया ही नहीं, बस पच्चीस रुपये के momos लाए थे, पंद्रह रुपये का अदर खर्चा आ गया होगा, तो लगभग चालीस रुपये के बन के तैयार हो गए। मार्केट में जाएंगे तो कम से कम आपको साठ रुपये के momos जरूर मिलेंगे, वो भी इतने अच्छे तो बिल्कुल नहीं, घर पर एकदम ताज़े ताज़े। मार्केट से लाएंगे भैया वो भी ठंडे हो जाएंगे। तो भैया इसको आप घर पे ही बनाइएगा, एक बार जरूर ट्राई करना जब भी आप momos लाएं। देखो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, लेकिन कुछ ना कुछ तो ज़रूर करना।